नमस्कार, कच्चा चिट्ठा देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। देश के अलग अलग हिस्सों में ईडी की कार्रवाई से तहलका मचा हुआ है और आरोपियों की नींद उड़ गई है। एक एक करके ईडी की टीम उन लोगों तक पहुंच रही है जिन्होंने करोड़ों का घोटाला किया है या फिर भ्रष्टाचार में शामिल है। अब एक बार फिर से ईडी ने अपने एक्शन से हड़कंप मचा दिया है, जिसकी वजह से करोड़ों की संपत्ति भी ईडी ने अटैच कर ली है, जिसके बाद अब बाकी भ्रष्टाचारियों की नींद उड़ गई है। तो क्या है पूरा मामला, इसी का आज पूरा कच्चा चिट्ठा खोलेंगे।
ईडी की छापेमारी से मचा हड़कंप, करोड़ों की संपत्ति को किया अटैच, reliance general insurance के खिलाफ एक्शन, अलग अलग राज्यों में ईडी की कार्रवाई।
ईडी का एक्शन लगातार चल रहा है और अब इसकी चपेट में बड़ी कंपनी आ गई है। दरअसल अब प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने Reliance General Insurance Private Limited and Trinity Reinsurance Brokers Private Limited की छत्तीस करोड़ सत्तावन लाख की सावधि जमा और जमीन अटैच की है। ईडी ने अठारह जनवरी को बताया कि ये कार्रवाई जम्मू कश्मीर में बीमा घोटाले से जुड़ी मनी लॉन्ड्रिंग की जांच के तहत की गई। जांच जम्मू कश्मीर के वित्त विभाग के ट्रिनिटी री इंश्योरेंस ब्रोकर्स लिमिटेड की मिलीभगत से सरकारी कर्मचारियों, पीएसयू कर्मियों, पेंशन भोगियों के लिए मेडिक्लेम बीमा पॉलिसी का टेंडर धोखाधड़ी से Reliance General Insurance Private Limited को देने से संबंधित है। ईडी का मनी लॉन्ड्रिंग का मामला सीबीआई की एफआईआर पर आधारित है। एफआईआर जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक के उस दावे के बाद दर्ज की गई जिसमें उन्होंने सरकारी कर्मचारियों के लिए समूह मेडिकल बीमा योजना के अनुबंध देने सहित फाइलों को मंजूरी देने के लिए तीन सौ करोड़ रुपए की रिश्वत की पेशकश की गई थी। मलिक से पिछले साल सीबीआई ने पूछताछ की। ईडी ने रिलायंस जनरल इंश्योरेंस के बत्तीस करोड़ तिरपन लाख रुपए कीमत के सावधि जमा और ट्रिनिटी री इंश्योरेंस ब्रोकर की subsidiary company Globus Trade Link Private Limited की चार करोड़ चालीस हजार कीमत की जमीन अटैच की है। अटैच की गई संपत्ति की कुल कीमत छत्तीस करोड़ तिरपन लाख रुपए है। इतना नहीं, वहीं दूसरी तरफ प्रवर्तन निदेशालय ने छह हजार छह सौ करोड़ रुपए के बिटकॉइन से जुड़े मल्टी लेवल मार्केटिंग घोटाले में बड़ी कार्रवाई की है। ईडी ने इस घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में सोलह जनवरी को दिल्ली में मौजूद इवेंट मैनेजमेंट कंपनी के मालिक निखिल महाजन को गिरफ्तार किया। इस मामले में मुख्य आरोपी पुणे के अजय भारद्वाज और उनके दिवंगत भाई अमित भारद्वाज हैं। ईडी के मुताबिक महाजन की कंपनी ने कुछ साल पहले दुबई में दो कार्यक्रम आयोजित करने में भारद्वाज बंधुओं की मदद की थी, जहां उन्होंने मशहूर हस्तियों को आमंत्रित किया था। एजेंसी का आरोप है कि महाजन अपराध की आय पी ओ सी को ठिकाने लगाने में शामिल था। स्पेशल जज एम जी देशपांडे ने महाजन को पच्चीस जनवरी तक ईडी की हिरासत में भेज दिया। अदालती कार्यवाही के दौरान महाजन ने अपने वकील के जरिए कहा कि उन्हें कोई बिटकॉइन नहीं मिला है।
भारद्वाज ने कुछ साल पहले दर्ज अपने पिछले बयान में ऐसी कोई बात नहीं कही थी, इसलिए महाजन का दावा है कि वो किसी भी कथित पी ओ सी में शामिल नहीं रहे हैं। दरअसल अजय भारद्वाज को पहले गिरफ्तारी से राहत मिली थी, हालांकि अब वो इस मामले में वांछित आरोपी हैं। हाल ही में ईडी ने इस मामले में अजय की पत्नी सिंपी भारद्वाज और उनके भाई नितिन गौड़ को गिरफ्तार किया था और वो न्यायिक हिरासत में है। ईडी ने दो हज़ार अठारह में अमित भारद्वाज का बयान दर्ज किया था, जो कि महाजन के खिलाफ सबूत के तौर पर काम आ रहा है। अमित का दो हज़ार बाईस में विदेश में निधन हो गया था।
वहीं ईडी का आरोप है कि महाजन को भारद्वाज बंधुओं से दुबई में कार्यक्रम आयोजित करके और मशहूर हस्तियों की उपस्थिति सुनिश्चित करके अपने प्रोडक्ट को बढ़ावा देने के लिए चालीस बिटकॉइन मिले थे। एक बिटकॉइन की कीमत लगभग पैंतीस लाख रुपए है। इस कार्यक्रम में अभिनेत्री नेहा धूपिया, सनी लियोनी, सोनल चौहान, प्राची देसाई, आरती छाबरिया और अन्य हस्तियों ने भाग लिया था। बात यहीं पर खत्म नहीं होती है। ईडी ने धन शोधन मामले में चेन्नई की निर्माण कंपनी, उसके प्रवर्तकों और उससे जुड़े लोगों के परिसरों पर धन शोधन मामले की जांच के लिए छापेमारी की। केंद्र एजेंसी ने ग्रेटर चेन्नई पुलिस की केंद्रीय अपराध शाखा सी सी बी की ओर से Ocean Life Space India Private Limited के उसके एम डी और सी ई ओ एस के पीटर, कुछ निदेशकों और अन्य के खिलाफ दर्ज प्राथमिकी का संज्ञान लेने के बाद जांच शुरू की है। सूत्रों ने बताया कि चेन्नई शहर और उसके आसपास के करीब छह सात जगहों पर ईडी के अधिकारी धन शोधन रोकथाम अधिनियम पी एम एल ए के प्रावधानों के तहत जांच कर रहे हैं। सी सी बी ने पिछले साल कंपनी के पूर्व निदेशक बी श्रीराम की शिकायत पर प्राथमिकी दर्ज की, जिन्होंने आरोप लगाया कि प्रवर्तकों ने उन्हें धोखा दिया और बाद में उन्होंने कंपनी के बोर्ड से अपने निष्कासन को चुनौती देते हुए राष्ट्रीय कंपनी कानून न्यायाधिकरण रुख किया। कंपनी के प्रवर्तकों और निदेशकों ने बाद में पुलिस प्राथमिकी रद्द करने की मांग करते हुए मद्रास उच्च न्यायालय का रुख किया था। कंपनी निष्कासित प्रदेश निदेशक ने पचास करोड़ रुपए की कथित राशि के मामले को निपटाने के लिए सी सी बी अधिकारियों के खिलाफ धमकी और जबरदस्ती के आरोप लगाए थे। उसके बाद अदालत ने मामले की जांच सी सी बी से राज्य की अपराध शाखा सी I D को सौंप दी थी। कंपनी की वेबसाइट के अनुसार ये सामान्य अनुबंध कामों से जुड़े कार्य करती है। एक तरफ तो अलग अलग मामलों में ईडी की कार्रवाई चल रही है, तो वहीं दूसरी तरफ बिहार में भी ईडी की एंट्री से बवाल मच गया है। दरअसल बिहार में जारी सियासी घमासान के बीच ईडी के अधिकारी उन्नीस जनवरी को पटना में मौजूद राबड़ी आवास पहुंचे। ईडी के एक अधिकारी पीला लिफाफा लेकर लालू परिवार के पास पहुंचे। रेलवे में जमीन के बदले नौकरी देने के मामले में ईडी ने एक नोटिस दिया है। ऐसे में लालू फैमिली की मुश्किलें और बढ़ने लगी हैं। पहले ही इस मामले में RJD सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव, उनकी पत्नी Rabri Devi, डिप्टी सीएम तेजस्वी, सांसद Misa Bharti समेत परिवार के अन्य सदस्यों के नाम लैंड फॉर जॉब केस की चार्जशीट में शामिल हैं।
जानकारी के मुताबिक ईडी के एक अधिकारी अचानक राबड़ी आवास पहुंचे। पीले रंग के लिफाफे में उन्होंने एक नोटिस लालू परिवार को रिसीव कराया। इस नोटिस में क्या है ये अभी तक साफ नहीं हो पाया है। बताया जा रहा है कि इससे लालू परिवार की मुश्किलें और बढ़ना तय है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इसमें लालू, तेजस्वी के साथ ही अन्य आरोपियों को दिल्ली तलब किया गया है।
बता दें कि लैंड फॉर जॉब मामले में ईडी ने पिछले दिनों दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में चार्जशीट दाखिल की थी। इसमें कथित घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के केस में लालू, तेजस्वी, राबड़ी समेत अन्य को आरोपी बनाया गया। दूसरी ओर बिहार में सियासी घमासान मचा हुआ है। RJD सुप्रीमो लालू प्रसाद और डिप्टी सीएम तेजस्वी ने उन्नीस जनवरी को अचानक सीएम आवास पहुंचकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात की। राजनीतिक गलियारों में चर्चा तेज है कि नीतीश कुमार महागठबंधन से नाराज चल रहे हैं। पूर्व सीएम जीतन राम मांझी ने भी दावा किया है कि नीतीश कुछ नया खेल करने वाले हैं, इसीलिए लालू और तेजस्वी इन्हें मनाने के लिए गए हैं। दिल्ली की एक अदालत ने बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और उनके परिवार के सदस्यों से जुड़े कथित land for job scam, railway में नौकरी के बदले जमीन घोटाले में प्रवर्तन निदेशालय की तरफ से दायर चार्जशीट यानी कि आरोप पत्र के संज्ञान में मुद्दे पर अपनी दलीलें सुरक्षित रख ली। राउज एवेन्यू कोर्ट बीस जनवरी को इस मामले में अपना आदेश सुना सकता है। ये ईडी की पहली चार्जशीट है जिसमें कथित जमीन के बदले नौकरी घोटाले की मनी लॉन्ड्रिंग जांच में बिहार की पूर्व सीएम Rabri Devi, Misa Bharti यादव, हेमा यादव और अमित कात्याल का नाम शामिल है। केस की सुनवाई के दौरान ईडी ने कोर्ट में आरोप लगाया है कि लालू प्रसाद यादव और उनके परिवार के सदस्यों की गलत कमाई को ठिकाने लगाने के लिए दो कंपनियां बनाई गई थी। उन दोनों कंपनियों को अब ईडी ने अपनी मनी लॉन्ड्रिंग जांच में आरोपी बनाया है। इससे पहले ईडी ने कोर्ट को बताया था कि आरोपी कंपनी एके इन्फो सिस्टम के ऑब्जेक्ट लॉस के मुताबिक ये डेटा एनालिसिस का काम करती है, लेकिन कंपनी के द्वारा ऐसा कोई कारोबार नहीं किया। इसके अलावा Tejashwi Yadav के माध्यम से दूसरी कंपनी एबी एक्सपोर्ट में पचास लाख रुपए लगाए गए। ईडी के मुताबिक इन दोनों कंपनियों का इस्तेमाल आरोपियों द्वारा अपने नापाक इरादों को छिपाने के लिए किया जा रहा था। एको इन्फो सिस्टम को एक लाख की छोटी रकम के लिए Lalu Yadav के परिवार के सदस्यों को ट्रांसफर किया गया था।
भारतीय रेलवे में ग्रुप डी कैटेगरी में नौकरियां प्रदान करने के बदले में भूमि पार्सल खरीदे गए थे। एबी एक्सपोर्ट में दो हज़ार सात में नकली ट्रांजैक्शन दिखाकर पांच करोड़ की उगाही की गई थी। Tejashwi Yadav के माध्यम से एबी एक्सपोर्ट में पचास लाख रुपए का निवेश किया गया और लैंड पार्सल खरीदे गए। दो हज़ार चौदह में ये कंपनी Rabari Devi और तेजस्वी के नाम पर ट्रांसफर कर दी गई। ईडी ने आरोप लगाया है कि मामला सात लैंड पार्सल का है। Rabari Devi पर तीन भूखंड, हेमा यादव पर दो भूखंड और Misa Bharti पर एक भूखंड फर्जी तरीके से बेचने का आरोप है। यादव परिवार के आरोपी सदस्यों ने ये जमीनें एक कंपनी को बेच दी, जो अपराध की आय है। केंद्रीय जांच ब्यूरो सी बी आई की तरफ से दायर मामले के नामित आरोपियों में बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav, उनके पिता Lalu Yadav और मां Rabari Devi सहित सत्रह अन्य शामिल हैं। कथित घोटाला उस समय का है जब लालू यू पी ए वन सरकार में रेल मंत्री थे और अब ईडी का शिकंजा कसता ही जा रहा है। अब देखना होगा कि आगे ईडी क्या एक्शन लेती है। कच्चा चिट्ठा में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।